सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? मैं हूं आपका दोस्त प्रदीप एंड स्वागत करता हूं Giri Tutorials के इस प्लेटफॉर्म पे। सो गाइस, जैसे आप सभी को पता है कि हमने अब जो इलेवंथ का है टाइम टेबल वाइज लेक्चर आना स्टार्ट करवा दिया है और ऑलरेडी अगर आपको टाइम टेबल नहीं पता है तो आप कमेंट करना, मैं कमेंट्री पोस्ट पे या Telegram पे कहीं भेज दूंगा, जिससे आपको सिस्टमेटिक पता चलेगा कब आएगा। बट गाइस, जिस तरह से मैं सभी चीज़ें कर रहा हूँ, आप सभी से एक प्रॉमिस चाहता हूँ कि प्लीज़ जितना हो सके उतना वीडियो को शेयर करो। वीडियो को शेयर करोगे, वीडियो के नीचे एक कमेंट कर दिया करो, कमेंट करने में कुछ आपका जाता नहीं है, कमेंट कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो। इससे हमारे अंदर एक मोटिवेशन आता है और मोटिवेशन आने के बाद कंटिन्यू काम करने में अच्छा लगता है। तो एक मोटिवेशन के लिए भाई कमेंट कर दिया करो, लाइक कर दिया करो, सब्सक्राइब अगर नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करो। चोरी चोरी करके क्या होता है, फ्री में ही है ना सब कुछ, थोड़ी मैं इसके पैसे ले रहे हैं। सो गाइज, अभी मैं सबसे पहले सेकंड, जब मेरी सर्जरी हुई थी इसके बाद मैंने सेकंड चैप्टर का जो ये एक्सरसाइज था वो रह गया था, तो सबसे पहले वो ख़त्म करवा दूंगा। उसके बाद मैकेनिकल प्रॉपर्टी ऑफ सॉलिड्स ये मैं स्टार्ट करूंगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का यूटी में जो जैन में यूटी होने वाला है उसके अंदर ये आने वाला है, तो वो स्टार्ट करूंगा और उसका एक्सरसाइज होगा। फिर उसके बाद मैं कमेंट करवाऊंगा कि कौन सा चैप्टर करवाना है, फिर मैं वो स्टार्ट करूँगा। सो चलो स्टार्ट करते हैं गाइस एक्सरसाइज, क्योंकि एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्वेश्चन इसी में से आते हैं, आप सभी को पता है। So guys, first question, the resultant of two forces 10 Newton and 15 Newton acting along plus x and minus x respectively. So guys, अगर आप ध्यान दोगे अच्छे से तो कोई इसमें दो मैग्नीट्यूड दिया हुआ है, मतलब दो फोर्सेस के दो मैग्नीट्यूड दिया हुआ है, एक दिया हुआ 10 न्यूटन, एक दूसरा दिया 15 न्यूटन। एक पॉजिटिव एक्स एक्सिस है, दूसरा anti parallel negative X axis है। अब जो पॉजिटिव एक्स एक्सिस है उसका मैग्नीट्यूड है 10 न्यूटन और जो नेगेटिव एक्स एक्सिस है उसका, उसका जो यूनिट है वो है उस, उसका यूनिट है सॉरी मैग्नीट्यूड है 15 न्यूटन। अब अगर मुझे इसका रिजल्टेंट फाइंड करना तो रिजल्टेंट में क्या, जो बड़ा मैग्नीट्यूड है जो ज़्यादा दिया उसको माइनस करो, 15 माइनस 10, 15 माइनस 10 कितना हो जाएगा, 15 माइनस 10 हो जाएगा हमारा 5 न्यूटन। बट सर इसके अंदर जो A B C D option दिया हुआ है उसके अंदर तो ये भी दिया हुआ है, डायरेक्शन भी दिया हुआ है, तो भाई सबसे सिंपल है ना, डायरेक्शन का टेंशन क्या ले रहे हो, जो सबसे बड़ा वाला जी दिया हुआ है ना, जो सबसे बड़ा वाला मैग्नीट्यूड दिया हुआ है उसका जो डायरेक्शन होगा वही हमारे रिजल्टेंट का डायरेक्शन होगा। तो इसका डायरेक्शन क्या है, देखो यार माइनस एक्स एक्सिस, तो इसका भी डायरेक्शन क्या हो जाएगा माइनस एक्स एक्सिस। तो बताओ ऑप्शन में क्या है, डी। ये भाई आपको लिखना उखना नहीं है, पहले बता रहा हूँ ये लिखना नहीं है, बट क्या है कि आपको ये पता रहना चाहिए, इसलिए मैं ये चीज़ें बता दे रहा हूँ। मैं चाहता तो मैं डायरेक्ट भी एक्सप्लेन कर सकता था ए बी सी डी, और क्वेश्चन तो डायरेक्ट ही आते हैं, आप सभी को पता है। अब चलते गाइस आगे की तरफ। सेकंड, सेकंड में क्या दिया, for two vector to be equal they should have the same. दो वेक्टर तब इक्वल हो सकते हैं जब उनके, जब उनका क्या हो, same magnitude and same direction हो, तो दोनों क्या हो सकते हैं, इक्वल हो सकते हैं। तो इसका ऑप्शन है सी। अब चलते गाइस आगे।
थर्ड क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन क्या है, the magnitude of scalar product of two unit vector, हाँ vector perpendicular to each other. तो ये स्केलर प्रोडक्ट पे ध्यान दो और परपेंडिकुलर पे ध्यान दो। आपको मैंने कैरेक्टरिस्टिक बताया था जिसके अंदर आपको याद होगा कि I cap dot J cap, दो डिफरेंट, दो डिफरेंट यूनिट वेक्टर्स, अगर दो डिफरेंट यूनिट वेक्टर हैं और वो एक दूसरे से परपेंडिकुलर है तो उनका रिजल्ट क्या आता है, ज़ीरो आता है। क्या आता है, ज़ीरो। इसीलिए आंसर क्या आ जाएगा, ए। अब चलते हैं इस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर हमारा है fourth, the magnitude of vector product, ये वेक्टर प्रोडक्ट पे अंडरलाइन करता हूँ, of two unit vector making an angle sixty, तो ये एंगल पे सिक्सटी डिग्री। अब वेक्टर प्रोडक्ट आप सभी को पता है, वेक्टर प्रोडक्ट मतलब क्रॉस प्रोडक्ट। अब cross product I cap cross J cap, अगर मैं इसका रिजल्ट निकालना चाहूँ तो mod of I mod of J, अब जो एंगल दिया हुआ है साइन सिक्सटी डिग्री है, साइन थीटा होता है, साइन सिक्सटी डिग्री है। अब इसका यूनिट वेक्टर वन हो जाएगा, इसका कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। और साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी कितना होता है, under root three by two, तो वन वन से अगर मल्टीप्लाई करूँगा तो आंसर कितना आ जाएगा मेरा, under root three by two. तो अंडर रूट थ्री बाई टू किधर है, इधर है, हो गया भाई, क्या है ये। <laughs> अब चलते गाइस लास्ट हमारा जो एमसीक्यू दिया हुआ है, A bar B bar and C, A bar and B bar and C are three vectors, then which of the following is not correct. इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है, कौन सा करेक्ट नहीं दिया हुआ, ये क्या करना है मुझे फाइंड करना है। सो गाइस, uh, जो हमें अभी इसके अंदर स्केलर में ये सही है, स्केलर का ये सही है, कम्यूटेटिव लॉ भी करता है। हाँ ये देखो, अगर गाइस क्रॉस प्रोडक्ट के कैरेक्टरिस्टिक आप जाके देखोगे, प्रॉपर्टीज उसके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि इसके अंदर A bar cross B bar equal, equal not equal to होता है, नॉट इक्वल टू होता है B bar cross A bar. Okay, ये कम्यूटेटिव लॉ ओबे नहीं करता। कौन ओबे नहीं करता, क्रॉस प्रोडक्ट ओबे नहीं करता। तो ये कौन सा करेक्ट नहीं है, ये करेक्ट नहीं है। तो हमारा ऑप्शन की हमसे यही पूछा है ना, which of the following is not, not correct, तो ये करेक्ट नहीं है, तो हमारा ऑप्शन सी है। ओके, और नीचे वाला करेक्ट। सो फर्स्ट अगर हम कर, पढ़ेंगे, उसको पढ़ना चाहे तो पहला क्या दिया हुआ, show that A bar I cap minus J cap upon under root two is a unit vector. So guys हमें ये फाइंड करना है कि जो हमें क्वेश्चन दिया हुआ वो, वो यूनिट वेक्टर है कि नहीं, ये जो दिया हुआ है इसको हम प्रूव करके देंगे कि इसका जो मैग्नीट्यूड आएगा वो वन आएगा। तो चलो हम प्रूव करते हैं। उसके लिए मुझे एक डिफरेंट स्क्रीन पे जाना पड़ेगा जो सॉल्व करके देना पड़ेगा, और मैं सॉल्व करते करते मेरे से गड़बड़ हो जाता है कि मैं स्क्रीन के पीछे लिख देता हूँ, ऐसा दो तीन बार अभी हो चुका है, इसलिए मैं इसको अब हटा ही देता हूँ। सो, अब ध्यान दो गाइस, आपके पास सभी के पास टेक्स्ट बुक होना चाहिए। फिर से बता रहा हूँ, टेक्स्ट बुक होना चाहिए जिससे आपको क्वेश्चन सामने दिखेगा। सो गाइस हमें ये जो दिया हुआ है A bar equal I cap minus J cap upon under root two. इसको हमें प्रूफ करके देना है कि ये यूनिट वेक्टर है कि नहीं। और यूनिट वेक्टर प्रूफ करने के लिए आप सभी को पता है कि हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इसका जो रिजल्टन आया, हमारे जो इसका मैग्नीट्यूड है वो वन आना पड़ेगा। और वन आ गया तो हम बता सकते हैं कि ए बार क्या है, यूनिट वेक्टर है। तो गाइस बहुत सिंपल है कि आई और J, I along the X axis होता है, J along the Y axis होता है। और मैग्नीट्यूड के लिए एक सिंपल सा फॉर्मूला, क्योंकि यूनिट वेक्टर फाइंड करना, यूनिट वेक्टर मतलब रिजल्ट वन आना चाहिए, तो एकदम सिंपल सा याद रखो। इसको हम करते हैं, बहुत ज़्यादा घुमाते फिराते नहीं है, डायरेक्ट ही मैं इसको मैग्नीट्यूड में डाल देता हूँ। Magnitude of A bar equal, formula आप सभी को पता है मैग्नीट्यूड का, ओके, मैग्नीट्यूड फाइंड करने का। तो along X axis A of X square हो जाएगा, मैग्नीट्यूड फाइंड करने का फॉर्मूला याद रखो। Then plus A A of Y, क्योंकि जे दिया हुआ है तो along Y axis, okay, A of Y square. अगर जेड हो, अगर यहाँ आई जे के होता तो मैं यहाँ प्लस क्या करता था फिर से A A of Z square, okay, A of square का जेड, ये मैं प्लस करता, बट गाइस ये नहीं है तो मुझे दो ही रखना है। और मैग्नीट्यूड रखना है, आप सभी को पता है, अपने को फाइंड करना है मैग्नीट्यूड, मतलब वन फाइंड करना है। तो ए स्क्वायर ऑफ एक्स, इसका मैग्नीट्यूड अगर मैं सेपरेट करूँ तो ये क्या हो जाएगा, one upon under root two I minus one upon under root two J, इस तरह से। तो ए ऑफ एक्स का क्या हो जाएगा, आई बार मैंने बोला अलोंग एक्स एक्सिस होता है, तो इसका हो जाएगा one upon under root two का स्क्वायर प्लस वाई का क्या होगा मैग्नीट्यूड अलोंग जे, मतलब जे कैप दिया हुआ है, इसका मतलब क्या होता, कौन सा अलोंग वाई एक्सिस होता है, तो अलोंग वाई एक्सिस का क्या होगा, इसका ही magnitude one upon minus minus one upon under root two, okay square. अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा इस बहुत सिंपल तरीके से सॉल्व करूँ तो ये हो जाएगा one square root of two, square root of two का स्क्वायर दिया हुआ तो ओनली हो जाएगा two, one upon two plus okay minus one का स्क्वायर, ये माइनस कैंसिल हो जाएगा स्क्वायर करना, और वन का स्क्वायर वन होगा, और रूट टू का स्क्वायर ओनली टू होता है। सो गाइस इस तरह अब देखो अगर मैं इसको प्लस करूँ, आराम से प्लस करूँ तो ये टू कॉमन आ जाएगा और वन वन टू हो जाएगा और two two cancel, square root of one का स्क्वायर वन हो गया ना, तो स्क्वायर रूट ऑफ वन का आंसर क्या आता है, वन ही होता है। तो इस तरह हमने प्रूफ कर दिया, इस तरह हमने प्रूफ कर दिया कि जो ये था, ये वाला हमारा क्वेश्चन था, ए बार क्या है, यूनिट वेक्टर है। तो भाई बहुत सिंपल है, बहुत आसान है, बहुत अच्छे आराम से कर सकते हो। अब चलते गए इस नेक्स्ट क्वेश्चन में, आपको पहले दिखा दूँ क्या है एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है, इसको मैं थोड़ा इरेज कर दूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन V one bar equal three i cap plus four j cap plus k cap and V two bar equal i cap minus j cap minus k cap. Okay, और ये हमें दो दिया हुआ है, दो वेक्टर दिया हुआ है और इसका हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है, दोनों का दोनों का कंबाइंड रिजल्टेंट फाइंड करना है, मतलब कंबाइंड हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है B one bar plus B two bar का इसका। तो मैग्नीट्यूड फाइंड करना है ना, बहुत सिंपल है मैग्नीट्यूड फाइंड करना। पहले हम इसको पूरे टोटल को प्लस कर लेंगे, टोटल बी वन ये वी वन वी टू निकालेंगे, फिर वी वन वी टू का जो भी आएगा वही स्क्वायर रूट में रख के हम क्या कर, क्या कर लेंगे, उसका स्क्वायर रूट में रख के हम उसका फाइंड कर लेंगे, टोटल मैग्नीट्यूड फाइंड कर लेंगे। तो चलो कैसे कर रहा हूँ ध्यान दो अच्छे से, आपके पास टेक्स्ट बुक होना चाहिए गाइस, फिर से बोल रहा हूँ। सो, सबसे पहले हम हम क्या करते हैं, दोनों को प्लस कर लेते हैं। सो, एक बार मैं आपके लिए यहाँ लिख देता हूँ, क्वेश्चन नंबर सिक्स सिक्सटीन है। So V one bar V one bar कितना दिया हुआ हमें, three i cap plus four j cap plus k cap. Okay, और वी टू जो दिया हुआ है इस वी टू वी टू कितना दिया हुआ है, i cap minus j cap minus k cap. हमें हमें टोटल का V one V one bar plus V two bar निकालना, मतलब क्या निकालना है, V one bar plus V two bar, मतलब दोनों का प्लस करके हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। ओके सो गाइज अब मैं एकदम सिंपल तरीके से आप सभी को मैंने बताया था, ये आई कैप अलोंग एक्स एक्सिस होता है, जो जे होता है वो अलोंग वाई एक्सिस हो अलोंग वाई एक्सिस होता है और जो के होता है वो अलोंग जेड एक्सिस होता है। सो, मैं इसका रिजल्टेंट फाइंड करूँगा। So V one bar V one bar plus V two bar, मुझे इसका मैग्नीट्यूड फाइंड करना है टोटल। तो पहले मैग्नीट्यूड के पहले इसको ऐड कर लेता हूँ तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पहले हम इसको टोटल प्लस कर लेते हैं, टोटल प्लस करके एक ही बना लेते हैं। आई कैप आई कैप एक साथ प्लस कर लेंगे। देखो भाई थ्री दोनों के मैग्नीट्यूड एक साथ, इसका देखो थ्री है और इसका कुछ नहीं है मतलब वन है, ये हो गया, और इसका आई कैप। अब फिर बीच में प्लस हम डालते हैं, देन इसका इसका बताओ मैग्नीट्यूड कितना है, फोर, और नीचे वाले इसका भी जे और इसका भी जे, इसका कितना दिया हुआ माइनस वन, और दोनों का cap j cap. Okay then again plus, क्योंकि सभी का हमें साथ में प्लस कर लेना है ना, इसलिए सब में प्लस प्लस देते जा रहा हूँ। जेन के का देखो, के का कितना ऊपर भी कुछ नहीं दिया मतलब वन दिया हुआ है, कुछ नहीं मतलब कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, मतलब वन है। ओके देन नीचे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, मतलब वो कितना है माइनस वन है, देखो minus one minus one. Okay और के कैप। अब गाइस एकदम प्यार से, बहुत ज़्यादा प्यार से देखो, थ्री प्लस वन कितना आ जाएगा फोर आई। देन इसके बाद थ्री फोर माइनस वन कितना आ जाएगा थ्री जे, थ्री जे आई भाई इधर वन माइनस वन ये तो ज़ीरो ही हो गया। तो अपने पास along x axis and along y axis दो ही बचा, और दोनों का ही टोटल हमें मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। तो मैं इसको अब डाल देता हूँ मैग्नीट्यूड के अंदर, V one bar V two bar, और इसको मैंने मोड में दे दिया। अब इसका फॉर्मूला मैंने आप सभी को बताया था, स्क्वायर रूट ऑफ लेना है, स्क्वायर रूट में लेना है, और ये अलोंग एक्स एक्सिस है, ओके, और ये अलोंग वाई एक्सिस है।
और दोनों का स्क्वायर करना है। सो गाइस अब करो एकदम अच्छे से। सो ये अगर मैं इसका स्क्वायर निकालता हूँ तो फोर, इसके मैग्नीट्यूड को ही देखने का ना बस, क्योंकि मैग्नीट्यूड फाइंड करना, तो फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का कितना, थ्री का स्क्वायर हो गया आंसर भाई, आंसर आ गया, आंसर आ गया अपना। फोर का स्क्वायर सिक्सटीन एंड थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर नाइन, सिक्सटीन प्लस नाइन कितना होता है, सिक्सटीन प्लस नाइन कितना होता है, ट्वेंटी फाइव। मेरी बीबी चिल्ला के बताई मेरे को ट्वेंटी फाइव है। देखो इधर वही यही प्रॉब्लम होता है, लिखते लिखते मैं अपने खो जाता हूँ ना कि मुझे दिखता ही नहीं कि आपको नहीं दिख रहा है। तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। ओके, अब इसका अगर मैं टोटल आंसर निकालूँ तो टोटल आंसर कितना, square root, square root of, square root of twenty five क्या आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। सो गाइज ये हो गया हमारा, हमारा जो हमें आंसर पूछा था, determine the magnitude of V one bar plus V two bar, इसका रिजल्ट, इसका टोटल मैग्नीट्यूड तो फाइव। ओके, अब चलते हैं गाइस नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर थर्ड, जो आपको मेरे ख्याल से ये सब बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा। Question number third, question number third guys क्या हमें दिया हुआ है, B one bar, B one bar, B one bar two I cap minus three J cap and V two क्या दिया हुआ है, minus six I cap plus five J cap. और हमें इसका मैग्नीट्यूड भी फाइंड करना और डायरेक्शन भी फाइंड करना। मैग्नीट्यूड तो जिस तरह से मैंने बताया था उस तरह से फाइंड करना, और डायरेक्शन के लिए एक सिंपल सा फार्मूला बता दूंगा, वैसे कर लेना, आपका आराम से हो जाएगा। तो चलो हम चलते हैं भाई, आपके पास टेक्स्ट बुक होना चाहिए, पहले बता देता हूँ। अब थोड़ा इसको हम बड़ा कर दें, थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। हाँ आई थिंक यहाँ तक नहीं दिखता, यहाँ तक, हाँ यहाँ तक यहाँ मार्क कर देते हैं। सो गाइस अब हमारा सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन, सेवनटीन नंबर के क्वेश्चन में हमें मैग्नीट्यूड भी फाइंड करना और डायरेक्शन भी फाइंड करना है। तो सबसे पहले मैं लिख देता हूँ V one bar, V one bar, V one bar कितना दिया हुआ है, two I minus three J, और जो we to दिया है वो कितना दिया हुआ है, we to दिया हुआ है minus six I plus five J. Okay, और सो गाइस एकदम सिंपल सा, इसी का हमें V one bar plus V two bar, इसी का हमें क्या फाइंड करना है, मैग्नीट्यूड भी फाइंड करना और डायरेक्शन भी फाइंड करना है। सो हम करते हैं अब दोनों का सबसे पहले मैग्नीट्यूड एंड then इसके बाद हम फाइंड करेंगे डायरेक्शन फाइंड करेंगे। तो सबसे पहले हम दोनों को प्लस कर लेते हैं, V one bar plus V two bar, दोनों को प्लस कर लेते हैं। चलो फटाफट, तो प्लस पता है ना, सेम सेम, ये दोनों का magnitude two plus minus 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 six और आई कैप, सबसे पहले दोनों का प्लस और बीच में प्लस क्योंकि प्लस करना है। देन जे कितना दिया हुआ है, जे दिया हुआ है माइनस थ्री और इसका जे कितना दिया हुआ है, इसका मैग्नीट्यूड जे का फाइव और जे कैप, मतलब आई जे दो ही दिया हुआ है। इसको टोटल निकालूँ तो प्लस माइनस माइनस ये हो जाएगा minus four I cap plus plus minus minus और आंसर हो जाएगा हमारा टू, क्योंकि बिगर नंबर को प्लस का साइन दिया हुआ है। सो गाइस ये हो गया हमारा V one bar plus V two bar. पर मेरे दोस्त इसका हमें क्या फाइंड करना है, इसका हमें फाइंड करना है मैग्नीट्यूड फाइंड करना है। तो फिर से हम इसको ले लेंगे मोड में, V one bar plus V two bar. अब मोड में ले लेते हैं हम लोग। अगर इसका आपको फॉर्मूला बनाना है तो मैंने बताया था कैसे बनाना है, पर अब डायरेक्ट ही कर लो यार। माइनस फोर का स्क्वायर, जो भी यहाँ मैग्नीट्यूड दिया हुआ उसका स्क्वायर करो, माइनस फोर का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर। अगर मैं करूँगा तो ये कैसे हो जाएगा, ई माइनस फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन, माइनस कैंसिल हो जाएगा, स्क्वायर है ना, टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, सिक्सटीन प्लस फोर कितना हो जाएगा ट्वेंटी। अगर मैं इसको और सिंप्लीफाई करने की, करने का, करने का बताऊँ तो फाइव फोर ज़ा कितना होता है, फाइव फोर ज़ा होता है ट्वेंटी और फोर का स्क्वायर रूट कितना होता है टू, इसलिए अंदर हो जाएगा two under root five, two under root five. तो ये हमारा हो गया, हमने मैग्नीट्यूड फाइंड कर लिया। अब हम फाइंड करेंगे इसका डायरेक्शन। डायरेक्शन क्या फाइंड करेंगे, डायरेक्शन। तो डायरेक्शन के लिए मैंने आप सभी को फार्मूला बताया था, आप सभी को याद होगा कि नहीं याद होगा, नहीं याद होगा तो याद कर लो भाई। सो, हम V of Y upon V of X, ये फार्मूला है, V of Y V of X, क्योंकि वेलोसिटी दिया हुआ है ना, दोनों का वेलोसिटी दिया हुआ है, अरे वेलोसिटी बोल रहा हूँ, वी एंड वी टू दिया हुआ है। सो हमने ऊपर वाई एक्सिस को लि, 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 लिखा और नीचे एक्स एक्सिस, ये सब मैंने प्रूफ करके दिया हुआ है, आप जाके देख सकते हो वीडियो के अंदर। सो अब V of Y, V of Y कितना है, वी ऑफ वाई कितना है, उसकी वैल्यू माइनस फोर कितना है, नहीं V of Y, sorry V of Y two है, देखो ये है ना वाई अलोंग वाई ये है तो ये टू है, एंड वी ऑफ एक्स कितना है माइनस फोर है, माइनस फोर है। तो अगर मैं इसको डिवाइड करूँ टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, तो कितना हो जाएगा माइनस वन अपॉन टू। तो tan theta equal to minus one upon two. तो अगर थीटा को उस साइड में लेके जाऊँ, थीटा को उस साइड लेके जाऊँ तो ये हो जाएगा tan inverse minus one by two. तो गाइस यही आपका फाइनल आंसर है। आ, इसको मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ, यही गड़बड़ हो जाता है। ओके, तो tan inverse minus one by two ये अपना आंसर है। तो गाइस आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एटीन। तो सबसे पहले हम आप उसका एक, एक बार दर्शन करवाएंगे आपको। अच्छा क्वेश्चन नंबर एटीन, मतलब क्वेश्चन नंबर एटीन is third.
सेकंड का थर्ड, सॉरी एटीन बोल रहा हूँ। तो हमारे पास क्वेश्चन नंबर फोर दिया हुआ है, इस सेकंड का fourth, find the vector which is parallel to v bar equal i cap minus two j cap and as a magnitude ten. Okay, हमें, हमें देखो ध्यान से, फाइंड अ वेक्टर, हमें वेक्टर फाइंड करना है, हमें वी बार फाइंड करना है। ओके, वी बार हमें फाइंड करना है which is parallel to, which is parallel to किसको पैरेलल है हमें, सॉरी एक मिनट, हमें फाइंड अ वेक्टर, एक ऐसा वेक्टर फाइंड करना है जो किसको पैरेलल है, वी बार को पैरेलल है, v bar equal to I cap minus two J, और उसका मैग्नीट्यूड जिसका हमें फाइंड करना है उसका मैग्नीट्यूड टेन है। जिस जो वेक्टर हमें फाइंड करना है उसका मैग्नीट्यूड कितना दिया हुआ, टेन दिया हुआ। तो चलो फाइंड करते हैं, एकदम बहुत सिंपल है, कुछ ऐसा नहीं है यार, बस आपके पास इसका टेक्स्ट बुक होना चाहिए, फिर से बता रहा हूँ मैं, टेक्स्ट बुक होना जरूरी, ज़रूरी है। सो गाइस थर्ड क्वेश्चन, मैंने यहाँ सेवनटीन लिखा, वो लिख देना। सो एक बार और कौन सा क्वेश्चन है, fourth question, sorry fourth question. So guys सबसे पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ जो वैल्यू हमें दिया, हमें जो वेक्टर फाइंड करना है, हमें एक वेक्टर फाइंड करना है जिसका मैग्नीट्यूड टेन हो, और हमें जो एक वेक्टर दिया हुआ है वो कितना है, v bar equal I cap minus two J. Okay so guys अब करते हैं एकदम आसान से। सबसे पहले यूनिट वेक्टर का फॉर्मूला आप सभी को पता है, v cap v bar upon magnitude vector, मतलब vector to its magnitude vector. जो भी वेक्टर दिया रहता है उसके मैग्नीट्यूड वेक्टर से हम डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलता है, यूनिट वेक्टर मिलता है। सो गाइस इसके अंदर याद रखो हमें क्या दिया हुआ है, हमें क्या दिया हुआ है, हमें ये, अगर मैं ये दोनों को मल्टीप्लाई करूँ, ये दोनों ये दोनों को मल्टीप्लाई करता हूँ, वी बार वी मतलब वी कैप इंटू मैग्नीट्यूड को मल्टीप्लाई करता हूँ तो मुझे नया वेक्टर मिल जाता है जो वेक्टर पैरेलल है, जो वेक्टर पैरेलल है। अब गाइस इसके अंदर देखो ये नीचे वाला मैग्नीट्यूड होता है, तो मुझे मैग्नीट्यूड दिया हुआ है, अगर मैं इसको सीधे तरीके से लिखूँ तो बी बार, ध्यान से सुनना, B bar, B bar equal equal ये हमें मैग्नीट्यूड दिया हुआ है, मैग्नीट्यूड कितना, टेन, टेन इंटू वी कैप। तो इस तरह से अगर मुझे, अगर मैं ये मैं ये वी कैप फाइंड कर लेता हूँ ना, ये यूनिट वेक्टर फाइंड कर लेता हूँ ना, उसमें अगर इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा तो वो मुझे पैरेलल वाला जो वेक्टर पैरेलल है उसकी वैल्यू मुझे मिल जाएगी। देखो ये फॉर्मूले बस मैंने इस दोनों को मल्टीप्लाई किया। ओके सो अब एक एक करके मैं फाइंड करता हूँ। सबसे पहले उसी तरह से सबसे पहले आपको जो वेक्टर दिया हुआ वी बार दिया हुआ है, उसका हम सबसे पहले क्या फाइंड करते हैं, मैग्नीट्यूड फाइंड करते हैं। मैं इसको मोड में दे देता हूँ, दिख रहा है कि नहीं, एक मिनट देख लेने दो मेरे को।
थोड़ा नीचे करना पड़ेगा। सो, सबसे पहले हम उसका मैग्नीट्यूड फाइंड करेंगे। सो, तो सबसे पहले हम उसका मैग्नीट्यूड फाइंड करते हैं। अब वही सेम गाइस एकदम देखो एक्स एक्सिस दिया वाई एक्सिस दिया तो पहले वाले का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर प्लस दूसरे वाले का स्क्वायर मतलब माइनस टू का स्क्वायर। अगर मैं अब इसको सॉल्व करूँ तो वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, माइनस टू का स्क्वायर, माइनस टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, और इसका टोटल आ जाएगा, इसका मैग्नीट्यूड आ जाएगा अंडर रूट फाइव हो गया। मैग्नीट्यूड हमने फाइंड कर लिया। अब गाइस ध्यान दो, अब बहुत अच्छे से ध्यान दो कि आपने ये तो फाइंड कर लिया। अब इसके बाद आपको ये फॉर्मूला तो पता है, वी कैप अभी मैंने बताया था, वी बार अपॉन वी। तो वी बार जो हमें दिया हुआ वेक्टर है वो क्या है, I cap minus two J और वी। ओके, ये अभी जो हमने फाइंड किया है, जो फाइंड किया वो कितना है, स्क्वायर रूट ऑफ फाइव। क्योंकि मुझे इसका, मुझे इसका ये देखो इसका वेक्टर पता था पर इसका मैग्नीट्यूड नहीं पता था, तो मुझे इसी के वेक्टर के से इसी के मैग्नीट्यूड को जब मैं डिवाइड करता हूँ तो मुझे यूनिट वेक्टर मिलता है। सही बात है, तो ध्यान देना अच्छे से। अब मुझे देखो ये वी कैप मिल गया है, वी कैप मिल गया, वी कैप मिल गया मतलब यूनिट वेक्टर मिल गया, यूनिट वेक्टर मिल गया। तो मैंने एक फार्मूला बताया था, फार्मूला बनाया था, मतलब ये जो नया वेक्टर मुझे फाइंड करना है वो कैसे मिलेगा, जब मैं यूनिट वेक्टर्स को उसके मैग्नीट्यूड के साथ मल्टीप्लाई करूँगा। तो यूनिट वेक्टर की वैल्यू कितनी है, यहाँ देखो ना, यूनिट वेक्टर की वैल्यू कितनी है, I cap minus two J cap, सही बात है, ओके। और ये दोनों के साथ, दोनों के साथ, अरे सॉरी अपन अंडर रूट फाइव भी है, तो ये, ये यूनिट वेक्टर की वैल्यू है। और इसके साथ ये जो वी है, वी की वैल्यू, हमारा जो वी है वो कितना दिया था हमें ऑलरेडी, मैं देखा यहाँ दिया था टेन, टेन दिया था। अब दोनों को अंदर मल्टीप्लाई कर दो, अगर सेपरेट सेपरेट आपको मल्टीप्लाई करना है तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, I ten upon under root five I cap minus minus, अब देखो ये टेन अंदर मल्टीप्लाई आ रहा है, ten I cap upon under root five, ten to ज़ा twenty J cap upon under root five. तो गाइस ये हो गया, ये बहुत सिंपल। देखो एकदम क्या करो पता है, सबसे पहले ये आपको दिया हुआ है, क्योंकि देखो मैग्ने जो वेक्टर रहता है उसका मैग्नीट्यूड वेक्टर के साथ जब हम डिवाइड करते हैं तो हमें वी बार मिलता है, क्योंकि जब तक वी बार नहीं मिलेगा तब तक हम नया वेक्टर नहीं फाइंड कर सकते। वी बार मिलेगा तो उसके साथ जो हमें मैग्नीट्यूड दिया था, मैग्नीट्यूड टेन दिया था, तो हमने दोनों को मल्टीप्लाई किया और हमें जो वेक्टर उसके साथ पैरेलल था वो मिल गया। तो वी बार दिया था, हमने इसका मैग्नीट्यूड यहाँ फाइंड किया, दोनों को डिवाइड किया तो हमें वी कैप मिल गया। फिर वी कैप को, वी कैप को हमने किसके साथ मल्टीप्लाई किया, वी कैप को हमें जो, हमें जो मैग्नीट्यूड दिया था, क्योंकि हमें नया वेक्टर फाइंड करना था ना, जो वेक्टर पैरेलल था, तो वी कैप को हमने उसके मैग्नीट्यूड के साथ मल्टीप्लाई किया तो हमें वी बार मिल गया। ओके, तो ये हो गया हमारा, हमारा आंसर हो गया V bar equal to V cap into V. Okay, मेरे ख्याल से क्लियर हो गया। तो require vector is ten upon under root five, मतलब इसको वी बार नहीं बोल सकता मैं, जो हमें वेक्टर दिया हुआ वो है रिक्वायर वेक्टर। सो यहाँ लिख सकते हो the require vector, जो हमें तो द रिक्वायर वेक्टर, क्योंकि उसको कोई भी नाम आप दे सकते हो, the require vector equal B cap into V, तो वी कैप हमने निकाल लिया यहाँ से और इंटू, इंटू वी से मल्टीप्लाई करवा दिया तो हमारा आंसर आ गया ten upon under root five I cap minus twenty upon under root five J cap. Okay, so ऐसे ये क्लियर हो गया। अब चलते हैं हमारा लास्ट क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन जो है question number fifth, show that A cap equal to I cap plus five J cap minus six cap and B bar, जो दूसरा हमें वेक्टर दिया हुआ I cap plus five point two J cap minus three cap are parallel, मतलब A bar upon B bar, मतलब A bar and B bar ये दोनों पैरेलल है, A bar and B bar दोनों क्या है, पैरेलल है। ये हमें प्रूफ करके देना है, हमें प्रूफ करके देना है दोनों पैरेलल है। भाई बहुत सिंपल है, दोनों पैरेलल है मतलब कि अगर दोनों का रेशो याद रखो, दोनों को जो इसका रेशो है इसका रेशो, इसका रेशो है इसका रेशो, आई का इस आई का, इस जे का, इस जे का, इस के का, इस के का, अगर दोनों का रेशो सेम आता है, सभी का रेशो सेम आता है तो समझ लेना वो पैरेलल है। कैसे सर करके बताओ तो ज़्यादा मज़ा आएगा। मैं यहाँ एक बार वेक्टर लिख देता हूँ, A bar two I plus five J minus six K लिख दिया, हाँ दिख रहा है। देन इसके बाद B bar I cap plus five by two J cap minus three cap. Okay, अब हमें ये हमें प्रूफ करके देना है कि दो दोनों जो वेक्टर दिया हुआ है दोनों पैरेलल है। तो बहुत सिंपल सा है, अगर हम A bar parallel to B bar, अगर हमें इसको प्रूफ करना है तो याद रखो ए एक्स इस पहले वाले का एक्सिस और दूसरे वाले का एक्स एक्सिस, मतलब दूसरे इसको बी दिया है हमने, दोनों सेम होना चाहिए। और फिर पहले वाले का वाई एक्सिस एंड दूसरे वाले का वाई एक्सिस, दोनों का रेशो सेम, सब रेशो सेम होना चाहिए। देन तीसरे वाले का जो Z axis along Z axis है और इसका जेड एक्सिस, मतलब सभी का रेशो कैसा होना चाहिए, सेम होना चाहिए। अगर उसका हम मैग्नीट्यूड फाइंड करते हो, देख लो ना भाई, अगर मैं सिंपल सा एक रेशो बताता हूँ, देखो ऊपर इसका टू टू है और नीचे वाले का वन है। इसके बाद तीसरे वाले की अगर मैं बात करूँ तो फाइव ऊपर ये फाइव है और नीचे वाले का फाइव बाई टू है, कैंसिल करो, इसका भी आंसर कितना था टू, मतलब इस, इसका भी टू आ रहा है, इसका भी टू आ रहा है। और अगर मैं लास्ट वाले की बात करूँ, लास्ट वाला जो हमें दिया हुआ है minus six upon minus three, minus minus cancel, three one ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा थ्री टू ज़ा सिक्स, तो इस पहले वाले का भी टू आ गया, इसका भी टू आ गया, इसका भी टू आ गया, सबका सेम आ रहा है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, यहाँ लिख सकते हैं A X upon B X equal A Y upon B Y equal A Z upon B Z. Okay, और सभी का आंसर क्या आ रहा है, टू आ रहा है। Therefore A bar is parallel, Pyarelal बोलने जा रहा था, parallel to B bar. Okay so guys एकदम अच्छे से प्रूफ कर दे, बहुत सिंपल क्वेश्चन है, पता नहीं बच्चे इसको क्यों कंफ्यूज होते, तुम याद रखना कि दोनों जो बार दिया हुआ अगर दोनों जितने उसके मतलब जो एक्सिस दिए हुए हैं I cap J cap and K cap की जो भी मैग्नीट्यूड दिए हुए हैं, अगर हम उसको डिवाइड करते हैं और आंसर सेम आता है, सभी तीनों तीनों एक्सिस का जो रेशो होता है रेशो इक्वल आ रहा है, तो अगर रेशो इक्वल आ रहा है तो दोनों क्या है पैरेलल है। सो गाइज यहाँ हमारा ये ख़त्म होता है और अब हम जो आगे वाला है question number third, question number third जो दिया हुआ है वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। ओके, और ये आराम से पूरा का पूरा क्वेश्चन मैं करवा दूंगा। बट गाइस फिर से बोल रहा हूँ, प्लीज़ सपोर्ट दिखाओ, जितना हो सके उतना ज़्यादा वीडियो को शेयर करो। शेयर करोगे तो हमारे अंदर एक मोटिवेशन आएगा और क्या होगा, वीडियो लेक्चर कंटिन्यू आता रहेगा। सो गाइस चलो bye bye, tata, take care and अपना ध्यान रखो। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।